अब एक बार आप गाड़ी का लुक चेकआउट कीजिए, कितना प्यारा और प्रीमियम। और अगर मैं बात करूं सबसे अच्छी बात मुझे इस गाड़ी में बताऊं क्या लगी, वो लगी इस गाड़ी की Price वैल्यू। बाकी माइलेज की अगर बात करेंगे तो मारुति का इंजन है यार, और मारुति माइलेज में कभी पीछे रहता ही नहीं है। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग, स्वागत है आपका अपने चैनल dcarsinfo पे। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त मिस्टर dsbisht। दोस्तों आज जो गाड़ी मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं दोस्तों, ये एक मतलब इस सिडान के बारे में मैं क्या ही कहूँ यार, मतलब अगर आप सिडान गाड़ी को चाहते हैं और ऑटोमेटिक चाहते हैं तो सियाज आपके लिए परफेक्ट मॉडल है, क्योंकि ये वर्जन जो आपको ऑन रोड मिल जाता है ना दोस्तों, जहाँ से लोगों के बेस मॉडल स्टार्ट होते हैं, यानी ये 13,86,000 रुपये का ऑन रोड आता है। मतलब वैसे अगर प्रॉपर की बात करें तो 14 लाख रुपए के आसपास आपको ये ऑन रोड पड़ जाएगा। Depend on your local dealer की वो आपको किस रेट में देते हैं। और स्कीम बेनिफिट्स दिसंबर एंड है तो आपको स्कीम बेनिफिट्स भी यहाँ पे देखने के लिए मिल सकते हैं, तो आपको और नीचे पड़ सकती है गाड़ी। और जहाँ पे अगर बात करें और कंपनियों की तो वहाँ पे से उनके बेस मॉडल स्टार्ट होते हैं। और यहाँ पे आपको जो है सियाज का अल्फा ऑटोमेटिक है, जो टॉर्क कन्वर्टर में आपको मिल रहा है, 4 स्पीड ट्रांसमिशन में आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। इसमें आपको माइलेज भी बहुत अच्छा मिल जाता है, यानी 20 kmpl का माइलेज यहाँ पे कंपनी आपको प्रोवाइड कर रही है। तो जानते हैं आज इस गाड़ी के बारे में कि क्या डायमेंशंस हैं, क्या इसमें Features आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। तो गाड़ी हमारे सामने खड़ी है, तो सबसे पहले बात कर लेंगे इसकी गाड़ी की विड्थ की। तो इस गाड़ी की जो विड्थ आती है वो 1730 mm की ओवरऑल विड्थ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। फ्रंट में आप देखेंगे सुजुकी का लोगो आपको मिल जाता है, बड़ी सी एक ग्रिल मिल जाती है जिसके अपर एंड लोअर पार्ट में आपको क्रोम गार्निश देखने के लिए मिल जाती है। फिर अगर हम यहाँ हेडलैम्प्स में बात करेंगे तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं और ये LED में आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। डे टाइम रनिंग लाइट का पोर्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पे आपको हेलोजन में इंडिकेटर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। और हेडलैम्प्स में अगर आप देखेंगे तो आपको क्रोम गार्निश भी हेडलैम्प्स में भी देखने के लिए मिलती है। फिर उसी से नीचे चलेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे आपको जो फॉग लैम्प्स मिल रहे हैं ये भी आपको LED में देखने के लिए मिलते हैं। ये नॉर्मल फॉग लैम्प्स नहीं है, हेलोजन में नहीं है, LED में फॉग लैम्प्स आपको यहाँ पे गाड़ी में देखने के लिए मिलते हैं। और इसके आउटर पार्ट में आपको क्रोम गार्निश का वर्क भी देखने के लिए मिल जाता है। फिर हुड में बढ़ेंगे, हुड में इस गाड़ी में केवल एक ही चीज़ खराब लगती है कि जो इसके नोजल दे रखे हैं ये पानी के, ये आपको हुड में दे रखे हैं। ये मोस्टली यहाँ पे प्लेस रहते हैं ना तो काफ़ी अच्छा लगता है। प्लेन हुड एक देखने में थोड़ा सा शोवर जैसा लगता है, ये एक थोड़ा सा पुराना लुक देता है बस यहाँ पे। बाकी बात करते हैं इसके साइड की। अब साइड प्रोफाइल में चलते हैं तो गाड़ी का लुक देखने में कुछ इस तरीके से मिलता है। अब ओवरऑल अगर लेंथ की बात करूं तो इस गाड़ी की जो ओवरऑल लेंथ आती है 4490 mm की इसकी ओवरऑल लेंथ मिलती है। और ओवरऑल हाइट की बात करूं तो 1584 mm की इसकी ओवरऑल हाइट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। और अगर व्हील बेस की बात करेंगे तो व्हील बेस आपको यहाँ पे 2650 mm का व्हील बेस यहाँ पे मिलता है। काफ़ी बड़ा व्हील बेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। फिर ग्राउंड क्लियरेंस की बात करेंगे तो 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। फिर अगर साइड में खड़े हैं तो टायरों की बात ना हो तो ऐसा कैसे हो सकता है। जो इसमें टायर्स मिलते हैं वो आपको एलॉय व्हील्स यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं, डायमंड कट एलॉयज यहाँ पे आपके सामने मिलते हैं, जिसमें फ्रंट में ही आपको डिस्क ब्रेक देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर टायर प्रोफाइल की बात करूँ तो 195 55 R16 का टायर प्रोफाइल आपको देखने के लिए मिलता है। और जो टायर यहाँ पे है गाड़ी में वो आपको गुडईयर का टायर यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। फिर उसी से ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ORVM में ही आपको LED turn indicators देखने के लिए मिल जाते हैं।
और ये जो क्रोम ट्रीटमेंट का वर्क आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये आपका एसेसरीज का पार्ट है, ये आपको परचेस करना पड़ेगा एडिशनल। फिर यहाँ पे डोर में भी आप देख रहे होंगे डोर सील्स जो लगे हुए हैं, ये भी आपका एसेसरीज का पार्ट है, ये आपको एडिशनल परचेज करने पड़ते हैं। फिर बात करेंगे डोर हैंडल की, तो यहाँ पे क्रोम डोर हैंडल्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, जिसमें आपको स्मार्ट की एंट्री भी मिल जाती है, जो आपका को ड्राइवर साइड है, यानी इसमें ड्राइवर साइड और को ड्राइवर साइड दोनों साइड आपको स्मार्ट की एंट्री देखने के लिए मिल जाती है। विंडो में आपको क्रोम ट्रीटमेंट का वर्क देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आपको डोर वाइजर लगे हुए हैं, ये आपका एसेसरीज का पार्ट है, ये आपको एडिशनल परचेज करने पड़ेंगे इस वैल्यू के अलावा। फिर यहाँ पे सेंटर में B+ देखेंगे तो ये आपको ब्लैक फिनिश में यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। रियर टायर्स में देखेंगे तो यहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक्स देखने के लिए मिलते हैं। उसी से ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको फ्यूल टैंक का कैप आ जाता है। अगर मैं फ्यूल टैंक की कैपेसिटी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको 43 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिलती है। अब चलते हैं इसके पीछे की साइड। तो जो इसका रियर लुक है ना दोस्तों, वो कुछ देखने में इस तरीका दिखता है। इसका रियर लुक ना काफ़ी बढ़िया लगता है और लाइट चलने के बाद तो ये और प्रीमियम लगता है दोस्तों, यानी इतना प्रीमियमनेस लगता है ना, वो आपको मैं लाइट जला के दिखाता हूँ, एक सेकेंड। ये दोस्तों पीछे का रियर लुक कितना प्यारा और प्रीमियम आपको यहाँ पे देखने में दिखता है। जो इसकी लाइट्स है ना, LED tail lamps आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। ब्रेक लाइट का ऑप्शन उसी के पीछे आपको मिल जाता है। पाइपिंग में आपकी जो लाइट्स आती हैं LED की, वो अच्छी देखने में यहाँ पे काफ़ी प्रीमियमनेस आपको यहाँ पे दिखाती हैं। हेलोजन में इंडिकेटर्स आपको आ जाते हैं, बैक लाइट का ऑप्शन ये आ जाता है। फिर उसी से नीचे चलेंगे, यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स देखने के लिए मिल जाते हैं, जिसका आउटर में आपको क्रोम गार्निश का वर्क देखने के लिए मिलता है। फिर 4 पार्किंग सेंसर्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं गाड़ी में। सियाज की बैजिंग आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी, सुजुकी का लोगो, उसी के नीचे आपको क्रोम की स्ट्रिप भी देखने के लिए मिल जाती है। फिर यहाँ नीचे चलेंगे तो यहाँ पे आपको रिवर्स कैमरा देखने के लिए मिल जाता है। नंबर प्लेट का सेक्शन आपका यहाँ पर आ गया। यहाँ पे आपको स्मार्ट हाइब्रिड करके दिखता है, क्योंकि ये जो इंजन है ये स्मार्ट हाइब्रिड इंजन है, जिससे कि आपको गाड़ी का माइलेज काफ़ी अच्छा खासा मिलता है। अब करते हैं इसका बूट ओपन। बूट ओपन करेंगे वो हम करेंगे इसकी की से। जो इसकी की आती है कुछ इस तरीके से आती है, जिसमें आपको एक लॉक का, एक अनलॉक का और एक बूट ओपन का स्विच आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, जिसको हम प्रेस करेंगे तो बूट आपका कुछ इस तरीके से ऑटोमेटिकली खुल जाता है। और बूट की बात करेंगे तो काफ़ी बड़ा बूट स्पेस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। अगर बूट स्पेस की कैपेसिटी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको 510 लीटर का बूट स्पेस देखने के लिए मिलता है। काफ़ी ह्यूज और मैसिव बूट स्पेस यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। आपको सामने एक बूट लैम्प भी देखने के लिए मिल जाता है छोटा सा। फिर अब बात करेंगे स्टेपनी की, तो यहाँ पे आपको कुछ स्टेपनी इस तरीके से देखने के लिए मिल जाती है। जो स्टेपनी का साइज आता है वो आपको 15 इंच का स्टेपनी साइज यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, यानी एक टायर साइज छोटा आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। बाकी first aid kit, tool kit वगैरह रखने के लिए आपको यहाँ पे स्पेस मिल जाता है, जो अभी आपके यहाँ पे इस तरीके से पड़ी हुई है। तो ये तो था इसका कुछ बूट। फिर यहाँ से ऊपर चलेंगे, यहाँ पे आपको नेक्सा की बैजिंग आ जाती है, क्योंकि जो सियाज जो नेक्सा के अंदर आती है, और जो इसमें एंटीना आता है वो आपको इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा सेंटर में। ये देखिए, इसमें कोई भी शार्क फिन एंटीना, पोल एंटीना देखने के लिए नहीं मिलता, वो आपको इसके मिरर्स में, आपके इसके रियर विंडशील्ड में ही देखने के लिए मिल जाता है। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर।
कि गाड़ी के अंदर कैसा दिखता है। तो सबसे पहले हमने जब खोला दरवाज़ा, तो दरवाज़ा देखने में आपको कुछ इस तरीके से दिखता है, यानी पूरा बीच कलर का दरवाज़ा आपको यहाँ पे दिखेगा, जिसमें आपको ट्रीटमेंट जो है सिल्वर में और आपको वुडन फिनिश में ट्रीटमेंट यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पे भी आपका सॉफ्ट टच आपको मिलता है। यहाँ पे 4 के 4 पावर विंडोज़ का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल और एडजस्टेबल का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। डोर हैंडल आपको क्रोम फिनिशिंग में आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे 1 लीटर का बॉटल होल्डर स्पेस और यहाँ पे एक आपको मैगजीन पॉकेट देखने के लिए मिल जाती है। स्पीकर की प्लेसिंग आपको यहाँ पे आ जाती है गाड़ी में और एक आपको यहाँ पे आती है ट्वीटर की प्लेसिंग। इस गाड़ी में आपको टोटल जो स्पीकर्स मिलते हैं वो आपको 6 स्पीकर्स यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। फिर यहाँ पे एक स्पेस आ जाता है जिसमें आप की वगैरह कैरी कर सकते हैं, वॉलेट वगैरह कैरी कर सकते हैं। यहाँ पे आपका फॉग लैम्प का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे आपको आइडल स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन मिल जाता है और ये आपका हेडलैम्प की लेवलिंग के लिए आपको मिलता है। फ्यूल कैप अगर ओपन करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं और अगर बूट ओपन करना है तो यहाँ पे आपको एक स्विच मिला है। फिर अगर हुड ओपन करना है तो यहाँ पे आपको एक स्विच मिल जाता है। सीट हाइट एडजस्टेबल आपको यहाँ पे मिल जाता है गाड़ी में और रिक्लाइनिंग के लिए भी आपको ऑप्शन आ जाता है। बाकी ये आपकी पूरी लेदर अपहोल्स्ट्री आपको यहाँ पे गाड़ी में देखने के लिए मिलती है। यानी यार आप ये देखिए ना, 14 लाख रुपए में कितना अच्छा खासा प्रीमियम इंटीरियर आपको यहाँ पे मिल रहा है। चलते हैं गाड़ी के अंदर, बात करते हैं कुछ गाड़ी के अंदर। पहले तो आप एक गाड़ी को लुकआउट कीजिए, ये यहाँ पे शायद इसका बूट ओपन है तो इस वजह से यहाँ पे शाइन बना हुआ आ रहा है। अगर डोर खुला होगा तो इस तरीके से शाइन आपको बनाएगा। पर्टिकुलर जो चीज़ आपकी खुली होगी उसका साइन आपको यहाँ पे क्लस्टर में देखने के लिए मिलता है। अब एक बार आप गाड़ी का लुक चेकआउट कीजिए, कितना प्यारा और प्रीमियम और इंटीरियर ना, मतलब एक प्रीमियमनेस की तरफ जा रहा है। देखने में ही एक लग रहा है लग्जरी फील आ रहा है यहाँ पे। अब सबसे पहले हम बैठे हैं गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील के सामने पायलट सीट में, तो बात करेंगे सबसे पहले इसके स्टीयरिंग व्हील की। तो राउंड में स्टीयरिंग व्हील आपको यहाँ पे मिल जाता है, लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, जिसमें आपको म्यूजिक के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और आपको क्रूज कंट्रोल के फंक्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। सेंटर में सुजुकी का लोगो और SRS airbag की बैजिंग आपको यहाँ पे गाड़ी में देखने के लिए मिलती है। इसमें 2 एयरबैग आपको देखने के लिए मिलते हैं, एक ड्राइवर साइड एक को ड्राइवर साइड। और अगर सेफ्टी की भी बात करूँ ना तो इसे एशियन एनकैप में 4 स्टार रेटिंग मिली है दोस्तों, यानी मारुति की सबसे सेफ कार है ये। जहाँ पे मारुति रेटिंग्स नहीं ले पाती है, सेफ्टी रेटिंग्स नहीं मिलती, यहाँ पे इसको 1 स्टार 2 स्टार मिलती है, यहाँ पे इस गाड़ी ने 4 स्टार रेटिंग मिली है एशियन एनकैप में। तो मेरे हिसाब से तो मारुति की सबसे सेफेस्ट कार मैं इसी को कहूँगा, सियाज को। फिर यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे आपको AC vent देखने के लिए मिल जाएगा, जिसके आउटर में आप देखेंगे तो सिल्वर कलर का ट्रीटमेंट आपको देखने के लिए मिलता है। फिर यहाँ पे आप देखेंगे आपको स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है, ये हेडलैम्प का आपको ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, ऑटो हेडलैम्प यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलते हैं और वाइपर का ऑप्शन आपको इस साइड मिलता है, इसके लेफ्ट हैंड साइड में।
तो क्लस्टर देखने में आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलता है, जिसमें आप निडल्स देखेंगे ये आपको ब्लू कलर की थीम में यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। आरपीएम मीटर आपको इस साइड मिल जाएगा, 8 तक का आरपीएम यहाँ पे मिलता है और स्पीडोमीटर आपको 220 kmph तक का यहाँ पे मिलता है। फिर चलते हैं लेफ्ट साइड। तो लेफ्ट साइड आप देखेंगे तो आपको कुछ देखने का फील ऐसे मिलेगा, जैसे एसी वेंट आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, सेंटर में अपर म्यूजिक सिस्टम के अपर साइड मिल जाते हैं, जिसके आउटर में आप देखेंगे सिल्वर कलर का ट्रीटमेंट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और ये जो प्लास्टिक मिलता है ये आपको सॉफ्ट टच में नहीं, हार्ड प्लास्टिक आपको देखने के लिए मिलता है, लेकिन थोड़ा सा इसको देखने में प्रीमियमनेस आपको यहाँ पे दिखता है, स्मूथनेस दिखता है, ऐसा चीपी क्वालिटी का आपको यहाँ पे नहीं मिलता है। फिर यहाँ से अगर नीचे की साइड चलते हैं तो यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम देखने के लिए मिल जाएगा, जो आपको एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले में देखने के लिए मिलता है, विद वायर के साथ कनेक्टिविटी के साथ आपको यहाँ पे आता है। जब आप वायर के साथ कनेक्ट करेंगे तो आपका एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले यहाँ पे स्मूथली चल जाएगा। फिर उसी के नीचे आप देखेंगे तो ऑटो क्लाइमेटिक कंट्रोल एसी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। फिर यहाँ पे ये जो पोर्शन है आपको यहाँ पे कुछ भी कप होल्डर्स, ग्लास होल्डर्स देखने के लिए मिल रहे होंगे, ये आपको इस तरीके से मिलता है। ये काफ़ी प्रीमियम यहाँ पे मुझे देखने के लिए मिलता है। ये देखिए यहाँ पे आपको 2 कप होल्डर्स आ गए। यहाँ पे आपको एक स्टोरेज स्पेस आ जाता है जहाँ पे आप कुछ भी चीज़ यहाँ पे कैरी वगैरह कर सकते हैं। फिर उससे ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको यूएसबी का पोर्ट आपको देखने के लिए मिल जाता है और एक आपको 12 वोल्ट का अडेप्टर आपको देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे ऑक्स और यूएसबी का पोर्ट आपको देखने के लिए मिल जाता है। फिर आप यहाँ पे पीछे चलेंगे तो गियर नॉब आपको देखने से कुछ इस तरीके का मिल जाता है। फिर यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आपको क्रोम कलर की टिप आपको देखने के लिए मिल जाएगी। आर्म रेस्ट आपको इसका फिक्स आर्म रेस्ट मिलता है, स्लाइडेबल आपको नहीं मिलता। उसके इंटीरियर में आपको स्टोरेज जरूर मिल जाती है, लेकिन छोटी सी स्टोरेज है, लेकिन फिर भी यहाँ पे भी आप कुछ सामान कैरी वगैरह कर सकते हैं। फिर यहाँ चलेंगे तो यहाँ पे आपको इसका ग्लोब बॉक्स देखने के लिए मिल जाएगा। ग्लोब बॉक्स का स्पेस भी आपको जेन्युइन स्पेस मिलता है, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा, एक डिसेंट सा स्पेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। फिर यहाँ से ऊपर चलेंगे तो ऑटो डिमिंग IRVM आपको मिल जाता है, सनग्लास होल्डर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, आपको रीडिंग लैम्प्स आपको मिल जाते हैं हेलोजन में। यहाँ पे आपका माइक का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको टिकट होल्डर मिल जाएगा और इस साइड आपको जो है वैनिटी मिरर का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। और इंटीरियर यार देखिए, मैं अगेन कहूँगा यार, मतलब 14 लाख रुपए में जहाँ से बेस मॉडल स्टार्ट होता है वहाँ पे आपको एक टॉप मॉडल मिल रहा है। गाड़ी का फील ही कुछ आ रहा है यार, इंटीरियर देख के मजा आ रहा है। तो ये तो था इसका कुछ फ्रंट। अब चल लेते हैं इसके रियर में, रियर सीट्स में जान लेते हैं कि कितना स्पेस वगैरह आपको वहाँ पे गाड़ी में देखने के लिए मिलता है। तो चलिए चलते हैं पीछे की तरफ। पीछे का दरवाजा ओपन, तो कुछ इस तरीके से आपको जैसा इसका फ्रंट डोर था वैसे ही आपको यहाँ पे रियर डोर भी देखने के लिए मिल जाता है। पूरा बीज इंटीरियर आपको यहाँ पे मिलता है, कॉम्बिनेशन डुअल मिलता है आपको, ऊपर ब्लैक, यहाँ पे बीच में वुडन फिनिश और सिल्वर पैटर्न का वर्क आपको मिल जाता है। प्लस यहाँ पे सॉफ्ट टच आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ये वाला पोर्शन भी आपको सॉफ्ट टच में देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे आपको जो है पावर विंडो का स्विच मिल जाता है। यहाँ पे आपको डोर हैंडल मिल जाता है क्रोम फिनिशिंग में। यहाँ पे 1 लीटर बॉटल होल्डर स्पेस आपको मिल जाता है। यहाँ पे एक आपका वॉलेट वगैरह कैरी करने के लिए स्पेस मिल जाता है। और रियर डोर में यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको स्पीकर की प्लेसिंग देखने के लिए मिल जाती है। और यहाँ पे आपको एक Ciaz की बैजिंग देखने के लिए मिल जाएगी डोर में। फिर चलते हैं गाड़ी के अंदर। अब गाड़ी में आए हैं तो अंदर भी बैठ के देखेंगे कि क्या स्पेस वगैरह यहाँ पे आपको गाड़ी दे रही है। आय हाय यार, क्या कहूँ मैं इस स्पेस के बारे में, मतलब इतना सारा स्पेस यहाँ पे मिल रहा है। 2650 mm का इसका व्हील बेस है ना, उसी हिसाब से इस गाड़ी में स्पेस भी दे रखा है। मतलब कितना फैल के बैठेगा यार इंसान। आप देखिए ना, नी रूम स्पेस देख लीजिए, लेग रूम स्पेस देख लीजिए, मतलब बहुत ही फैल के कंफर्टेबली यहाँ पे बैठेगा। काफ़ी अच्छी चीज़ मुझे यहाँ पे लगी जो स्पेस, और थाई सपोर्ट भी आपको अच्छा खासा मिल रहा है, एकदम आप कंफर्टेबली यहाँ पे बैठ सकते हैं गाड़ी में। फिर यहाँ पे चलेंगे, यहाँ पे आपको रियर एसी वेंट भी देखने के लिए मिल जाते हैं, 12 वोल्ट का अडेप्टर भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, एक स्पेस मिल जाता है फोन वगैरह कैरी करने के लिए। मैगजीन पॉकेट का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, और यहाँ पे भी आपको मैगजीन पॉकेट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है को ड्राइवर और ड्राइवर साइड में। फिर यहाँ पे रीडिंग लैम्प्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है, सेपरेटली रीडिंग लैम्प का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है। वो ज़्यादा अच्छा लगा कि मुझे यहाँ पे हर पर्सन के लिए सेपरेटली यहाँ पे दे रखा है, वरना सेंटर में दे देते तो थोड़ा सा एक होता कि वो थोड़ा सा और स्पेस करता, लेकिन ये इंडिविजुअल पर्सन के लिए यहाँ पे इन्होंने साइड से रीडिंग लैम्प्स यहाँ पे दे दिए हैं। बाकी कोट हैंगर के साथ आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, और उस साइड भी देखिए आपको रीडिंग लैम्प का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। जो हेडरेस्ट आते हैं गाड़ी के, वो 4 हेडरेस्ट आपको मिलते हैं, और डिटेचेबल हेडरेस्ट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे 4 के 4। फिर आपको इसमें आर्मरेस्ट भी देखने के लिए मिल जाता है। अगर आर्मरेस्ट मैं ओपन करूँ, शायद अभी लॉक है, मैं कर नहीं सकता, तो आर्मरेस्ट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, जिसमें आपको 2 कप होल्डर्स भी देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन अभी लॉक है, मैं उसको खोल नहीं सकता क्योंकि इसमें पूरी पन्नी चढ़ी हुई है। बाकी इसमें आपको 60-40 रेशियो का सीट फोल्डेबल देखने के लिए नहीं मिलता। सिडान गाड़ियों में मोस्टली आपको सीट्स फोल्डेबल नहीं मिलती हैं, तो ये चीज़ यहाँ पे आपको मिसिंग लगेगी। बाकी एक चीज़ और अच्छी लगी इसकी कि पीछे इसमें सन ब्लाइंड्स भी आपको दे रखे हैं, ये देखिए कितने अच्छे। ये एक प्रीमियम फीचर मैं कहूँगा जो आपको सियाज ऑफर कर रही है। बाकी ये इस सेगमेंट की किसी भी गाड़ी में आपको देखने के लिए नहीं मिलता है। फिर बात करेंगे आप हेडरूम स्पेस की। अब यार पीछे बैठे तो हेडरूम स्पेस तो जरूरी है, तो ये देखिए कि आपको हेडरूम स्पेस कितना मिल रहा है। मतलब मेरे हिसाब से तो सफिशिएंट है, क्योंकि मेरी जो हाइट है, मेरे हाइट के हिसाब से बहुत अच्छा हेडरूम स्पेस है। बाकी आपकी जो हाइट है, एक बार इसमें पर्सनली आप बैठ के देखिए तो आपको फील होगा कि क्या आपको हेडरूम स्पेस यहाँ पे मिल रहा है। आपके लिए मैं उसको जज नहीं कर सकता, हाँ, बट अगर मैं इतना कह सकता हूँ कि 5'7" 5'8" का अगर कोई बंदा है वो भी आराम से बैठेगा और उसको हेडरूम स्पेस अच्छा खासा यहाँ पे देखने के लिए मिल सकता है। तो ये तो था इसका कुछ रियर पोर्शन। अब चलते हैं गाड़ी के इंजन वे में, जान लेते हैं इंजन में क्या क्या चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती हैं। हुड करता हूँ मैं ओपन, उतना हैवी नहीं है लेकिन हाँ फिर भी ठीक है। 1500 सीसी का इंजन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, जो 4 सिलेंडर में आपको देखने के लिए मिल रहा है। अगर इस इंजन की पावर की बात करूँ तो यहाँ पे जो आपको पावर मिल रही है वो 113 bhp की पावर मिल रही है और 138 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको यहाँ पे गाड़ी निकाल के दे रही है। और ट्रांसमिशन की अगर मैं बात करूँ, जिसमें आपको ट्रांसमिशन मिल रहा है वो टॉर्क कन्वर्टर ट्रांसमिशन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है, 4 स्पीड में आपको देखने के लिए मिलता है। अब आप कहीं ना कहीं ये सोचेंगे कि यार टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक और 4 स्पीड में ही है, 5 स्पीड भी नहीं है।
तो चलाने में ठीक है, हाँ, लेकिन उतना एंथुसियाज्म आपको नहीं लगेगा जो एक थोड़ा सा एंथुसियाज्म को फील करते हैं, जो थोड़ा स्पोर्टी फील चाहते हैं वाला फील आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको जो ड्राइविंग मिलेगी वो सोफिस्टिकेटेड ड्राइविंग यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी इस गाड़ी में। बाकी माइलेज की अगर बात करेंगे तो मारुति का इंजन है यार, और मारुति माइलेज में कभी पीछे रहता ही नहीं है। यानी 20 kmpl का माइलेज यहाँ पे मारुति क्लेम कर रही है इस गाड़ी में ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में, और मारुति कह रही है तो कहीं ना कहीं दे भी रही होगी, मजाक की बात है भी नहीं। फिर सेफ्टी की बात करें तो ABS, EBD वगैरह ये सारी चीज़ें आपको मिल रही है, ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह ये सारी चीज़ें आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाती हैं। तो ये तो था इसका इंजन। अब कर लेते हैं इसका फाइनल वॉक अराउंड। तो दोस्तों हमने बात करी इस गाड़ी के बारे में, हमने इस गाड़ी के डायमेंशंस के बारे में जाना, हमने इस गाड़ी की Price के बारे में जाना, हमने जाना है कि इसमें कौन सा इंजन आ रहा है। 1.5 लीटर का इंजन आ रहा है, K15 engine यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है, 4 सिलेंडर में इंजन देखने के लिए मिल रहा है, पावर वगैरह भी आपको अच्छी दे रहा है। अगर मैं बात करूँ सबसे अच्छी बात मुझे इस गाड़ी में बताऊँ क्या लगी, वो लगी इस गाड़ी की Price वैल्यू। जिस Price वैल्यू में आपको यहाँ पे टॉप मॉडल मिल जा रहा है गाड़ी का, यानी अल्फा मॉडल मिल जा रहा है, वो भी टॉर्क कन्वर्टर में आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। ऑटोमेटिक, जो लोग कहते हैं ना ऑटोमेटिक, तो ऑटोमेटिक वर्जन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है केवल ओनली 14 लाख रुपए में। 14 लाख रुपए में ऑन रोड आपको ऑटोमेटिक वर्जन यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है इस गाड़ी का। और स्पेस तो ज़बरदस्त स्पेस आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिलता है। तो आपको ये गाड़ी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। और जो मेरे नए व्यूअर्स हैं वीडियो में आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको मेरे न्यूली न्यूली अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों चलते हैं, फिर मिलते हैं आपसे कोई नई वीडियो में। तब तक के लिए अलविदा।